हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र कक्षा 10 के हैं, जिनका 22 फरवरी को हिंदी का पेपर है, उनके लिए आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, आज आप सभी को पढ़ाने वाले नहीं हैं। आज की वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि बिना पढ़े आप संस्कृत के जो खंड रहते हैं, जैसे उसमें गद्यांश हो गया और पद्यांश हो गया, इसको आप बिना पढ़े भी कितना सटीक तरीका से उसका आंसर लिखेंगे, ताकि एग्जामिनर जो हो उसको देखकर नंबरों की बारिश कर दे। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को आज के वीडियो में संस्कृत खंड के गद्यांश और पद्यांश को ट्रिक से आप सभी को हल करने का तरीका बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और ये तरीका आप जान गए तो आप बिना पढ़े भी गद्यांश और पद्यांश का आसानी से आप आंसर दे सकते हैं और बहुत ज़्यादा सिंपल होता है फ्रेंड्स। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने संस्कृत का गद्यांश है। मान लीजिए इसके बारे में आपको कुछ नहीं पता है, फिर भी आप आसानी से इसका आंसर कैसे देंगे आपको वह तरीका सिखाने वाले हैं। तो आप वीडियो को एक सेकंड के लिए स्किप मत कीजिएगा, अन्यथा आपको ये तरीका नहीं समझ में आएगा और बोर्ड के एग्ज़ाम में आप इसे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या है और तरीका क्या है आपको समझाने वाले हैं। दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ, देखिए आपको संदर्भ लिखने के लिए कहता है और हिंदी में अनुवाद करने के लिए कहता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आप संदर्भ कैसे लिखेंगे, बहुत सिंपल तरीका आपको बताएंगे और इन सब का हिंदी में अनुवाद बिना पढ़े भी आप आसानी से कैसे कर सकते हैं, जिससे एग्जामिनर एक नंबर भी इस प्रश्न पे ना काटे। ठीक है, देखिए पहले क्या कीजिएगा, जब आपके सामने एक गद्यांश मिले, इस गद्यांश को पहले आप पढ़ लीजिएगा। तो आपको बोर्ड के एग्जाम में दो गद्यांश मिलेगा, एक गद्यांश और अथवा में करके एक गद्यांश अगला रहेगा। तो देखिए दो गद्यांश में से आपको पहले गद्यांश को पढ़ के बताते हो कितना सटीक तरीका से इसका आंसर आपको निकाल के बताएंगे। देखिए, इयम नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थली महात्मा बुद्ध तीर्थकम पार्श्वनाथ शंकराचार्य कबीर गोस्वामी तुलसीदास अन्ये च बहवः महात्मानः अत्र गत्य स्वीयान् विचारान् प्रसारयन् न केवलं दर्शने साहित्ये धर्मे अपितु कलाक्षेत्रे अपि इयं नगरी विविधानां कलानां शिल्पानां च कृते लोके विश्रुता अत्रत्य कौशेयशाटिका।
का देश देश से सर्वत्र स्पृहन्ते। अब देखिए जैसे इसको आपने पढ़ लिया, अब पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखना है तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि किस पाठ से लिया गया है। देखिए सबसे अच्छा तरीका क्या है कि जब इसमें लिखा हो नगर, कि इयम नगरी विविधा धर्मम संगम स्थल, और संगम स्थल है मतलब नगर कहाँ पे है, तो जब आपको पता है कि नगर वाराणसी में है तो वाराणसी, ठीक है, वाराणसी, तो वाराणसी में क्या है आपका नगर है, तो यहाँ से देखिए वाराणसी पढ़ सकते हैं। फिर आपको नगर मिल जाएगा यहाँ पे, इससे आप जब नगर शब्द मिलेगा आपको जब वाक्यांश में तो समझ लीजिएगा वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। आपको ये चीज़ पता चल गया कि वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। अब देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो जैसे बता रहे इस प्रकार से प्रश्नों का आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा। सबसे पहले यहाँ लिखिएगा प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर संख्या तेईस है तो तेईस नंबर यहाँ पर डाल दीजिएगा। देखिए तेईस नंबर है, प्रश्नोत्तर संख्या तेईस। अब एक लाइन छोड़ के यहाँ से लिखिएगा संदर्भ, संदर्भ, ठीक है। अब देखिए संदर्भ जो लिखना है कैसे आप लिखेंगे संदर्भ, तो पहले नंबर तो आपको पता चलेगा वाराणसी। अब देखिए एक ही संदर्भ होता है, चाहे गद्य कहे चाहे पद्य कहे, ठीक है। तो इसको लिखने के लिए आपको पता चलेगा पाठ का नाम, तो लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, पाठ्य पुस्तक, ठीक है, हिंदी, हिंदी के, ठीक है, हिंदी के संस्कृत का खंड है ना, यहाँ लिखेंगे हिंदी के संस्कृत खंड के, संस्कृत खंड, संस्कृत खंड के किस पाठ से लिया गया, वाराणसी, वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है, नामक पाठ से लिया गया है, पाठ से लिया गया है, लिया गया है, इस तरह लिखिएगा, ठीक है। जैसे बताएं इस प्रकार से आप लिख दीजिएगा। अब देखिए जैसे यहाँ पे संदर्भ हो गया, अब हिंदी में अनुवाद करना है तो आप हेडिंग बनाएंगे हिंदी में अनुवाद। देखिए प्रश्न से है हेडिंग बना लेंगे, हेडिंग यही है हिंदी में अनुवाद। तो देखिए अब जब हिंदी में अनुवाद करना है तो एक लाइन छोड़ के यहाँ से लिखिएगा हिंदी में अनुवाद। देखिए आपका हेडिंग बन जाएगा।
अब देखिए इसका जब हिंदी में अनुवाद करना है, तो जैसे आपको कुछ पता नहीं है कि इसका हिंदी में अनुवाद क्या होगा, तो आप बस इसका लिखते समय बस एक चीज़ को ध्यान दीजिएगा, जहाँ पे विसर्ग लगा होगा, जैसे यहाँ पे विसर्ग है तो इसको हटा दीजिएगा, यहाँ पे आ का मात्रा इसको बस हटा दीजिएगा। तब जैसे लिखा है सेम टू सेम ऐसे लिखते चले जाइएगा। जैसे लिखा है इयम नगरी विविध धर्माणाम, यहाँ पे लिखिएगा, देखिए आपको लिख के पूरा बताते हैं, पूरा डिटेल में समझ लीजिए, आपको लिख के बताते हैं। लिखिएगा इयम नगरी, जैसे लिखा है इयम नगरी विविध विविध धर्माणाम विविध धर्माणाम संगम स्थल, संगम स्थल। अब देखिए इसमें आप क्या कीजिएगा, जैसे है लास्ट में जोड़ दीजिएगा, इयम नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थल है, बस इस तरह है जोड़ दीजिएगा उसमें, ठीक है। अब इसके बाद एक लाइन का आप बना लिए। इसी तरह देखिए यहाँ पे विसर्ग लगा, यहाँ पे विसर्ग लगा, यहाँ पे विसर्ग, इन सभी विसर्गों को हटा दीजिएगा। अब लिखिएगा महात्मा बुद्ध, ठीक है, बुद्ध को हटा के क्या लिखेंगे, विसर्ग बस हटा देंगे और जैसे लिखा उसी तरह उतार लेंगे, महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध तीर्थकर पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ, ठीक है। तो देखिए जैसे लिखे हैं बस विसर्ग हटाते चले जाएंगे और इसका हिंदी में अनुवाद होता चला जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, यहाँ से बस यहाँ से देखिए शंकराचार्य लिखेंगे तो यहाँ से विसर्ग हटा दीजिएगा, शंकराचार्य लिखिएगा, कबीर लिखिएगा, गोस्वामी, तुलसीदास, अन्य मतलब आप सभी को पता है अन्य, बहु मतलब बहुत, महात्मा गांधी, आगत्य, स्वनियाम, विचाराम, पासरण्य है, बस है प्रसार है, लास्ट में है लिख दीजिएगा, ठीक है। अब इसको क्या कीजिएगा, न केवल दर्शने साहित्य, तो यहाँ लिखिए न मतलब नहीं केवल, न मतलब नहीं केवल दर्शन साहित्य धर्म अपितु काला क्षेत्र इयम नगरी विविध कला शिल्प, ठीक है, लोक विश्रुत है, ठीक है। अत्रायता लिखा है तो विसर्ग हटा दीजिए, अत्रायता कौशे साटिका देशे देशे सर्वत्र स्पृहन्ते है। इस तरह जैसे बताएं, जैसे यहाँ पे लिख के आपको दो लाइन बताएं ना, इसी तरह ये क्या कीजिएगा, जितना बताएं बस विसर्ग हटा के पूरा ये वाक्य पूरा आप इसको सेम टू सेम इसी तरह आप उतार दीजिएगा जैसे आपको समझाए हैं। यदि इस प्रकार से आप उतार देते हैं तो एग्जामिनर जब देखेगा तो इस पर तुरंत आपको नंबर देगा, और जो आगे लिखे रहेंगे तो स्टार्टिंग के बाद थोड़ा सा पढ़ेगा और ये बस हेडिंग बनाए रहेंगे ना, तो ये हेडिंग देख के तुरंत नंबर दे के आगे बढ़ जाता है। और जो होता है एग्जामिनर आपका एक नंबर भी नहीं काटेंगे सब, इसलिए उन लोगों के पास इतना समय नहीं होता है कि आपको एक एक लाइन पढ़ के एग्जामिनर आपको कॉपी चेक करता है, कभी नहीं। बस वो देखता है कि हेडिंग आपने क्या डाला है, संदर्भ डाला है क्या नहीं डाला है, यहाँ जो पार्ट का नाम सही है कि नहीं है, बस तुरंत देखेगा, आगे देख के नंबर बढ़ जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको आंसर देना रहता है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह अब अथवा में दिया रहता है, ठीक है, तो आपको ये पहला प्रश्न आ रहा होगा तो कर दीजिएगा, या अथवा में इसी प्रकार से, जैसे देखिए यहाँ पे आपको पाठ का नाम बता देते हैं, लिखना उसी तरह है आपको। जैसे देखिए मान लीजिए ये बोर्ड के एग्जाम में आ गया, अब इसको हल करना है तो कैसे हल करेंगे, तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक पढ़िएगा। जब यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ेंगे तो देखिए इसी में लिखा है भारतीय संस्कृति ना, तो यही पाठ का नाम हो जाएगा, भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। संदर्भ उसी तरह लिख देंगे। हिंदी अनुवाद करने का तरीका बता ही दिए हैं कि आपको जो विसर्ग नजर आएगा इस विसर्ग को हटा के जहाँ पे वाक्य आपका कंप्लीट हो रहा है वहाँ पे है शब्द जोड़ दीजिएगा। ठीक है, तो इसी तरह करके पूरा इसको सेम टू सेम आपको बोर्ड के एग्जाम में उतारना रहेगा। तो आपको ये समझ में आ गया। बस आपको इसमें क्या रहता है कि जो गद्यांश देता है इसी में इसके पाठ का नाम छिपा होता है, बस वो आपको पता करने का तरीका पता होना चाहिए। तो आपको तरीका बता चुके हैं। अब चलिए गद्यांश वाले जो सवाल होते हैं उसे आप कैसे हल करेंगे। देखिए अब यहाँ पे देता है गद, गद्यांश तो हो गया। अब यहाँ पे अगला प्रश्न इसमें पूछेगा बोर्ड के एग्जाम में पद्यांश से संबंधित, तो इसका क्या ट्रिक है ये भी आप समझ लीजिए। आपको जो तरीका बता रहे समझ लेंगे तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। देखिए क्या है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। अब इसमें भी दो प्रश्न आपसे पूछता है अथवा में करके, तो आपको देखिए पहले वाला बता देते हैं। देखिए क्या है, किस विद गुरुतरा भूमि, किस विद उच्चतरम च खात, किस विद शीघ्रतम वातात, किस विद बहुतरम तृणात, माता गुरुता भूमे खात पितोच्च त्रस्था मन शीघ्रतम वतात चिंता बहुतरी तृणात। तो पहले इसको पढ़ लीजिएगा। अब एक शब्द देखिए पकड़िएगा, जब भूमि शब्द और गुरुते शब्द दे दे, ठीक है, और यहाँ पे देखिए माता का नाम माता दे दे, ठीक है, और जैसे यहाँ पिता दे दे, माता पिता, ये समझ लीजिएगा कि आपका जो ये पाठ का नाम है जीवन सूत्राणी है। इन शब्दों को देख गुरु और भूमि को देखकर या माता पिता के शब्दों को देखकर तुरंत समझ जाइएगा कि संस्कृत के जीवन सूत्राणी जो पाठ है ना, जीवन सूत्राणी पाठ, उस पाठ से लिया गया है। अब देखिए इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, तो संदर्भ लिखने का तरीका वही है जो अभी आपको बताने वाले हैं, ठीक है। देखिए आप क्या कीजिएगा कि वही अपना प्रश्नोत्तर संख्या इस तरह डाल दीजिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या, चौबीस नंबर है तो चौबीस नंबर, जो नंबर है अपना सही से देख के डाल दीजिएगा। और यहाँ से संदर्भ लिखिएगा, संदर्भ जैसे ऊपर बताएं संदर्भ लिखना, लिखने का तरीका वही रहेगा, ठीक है। यदि वो भी नहीं आता है तो सीधे आप पाठ का नाम लिख दीजिएगा। जैसे संदर्भ में मान लीजिए ये संदर्भ आपको बताएं, इतना नहीं लिख पाते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ पाठ का नाम डाल दीजिएगा। पाठ का नाम क्या है आपका, जीवन सूत्राणी, जीवन सूत्राणी, इतना भी लिख देंगे तो इस पे एग्जामिनर देख के तुरंत नंबर दे देगा आपको, ठीक है। और यहाँ पे लिख दीजिए खंड क्या है आपका, खंड भी साथ में लिख दीजिए, संस्कृत खंड क्या है, संस्कृत खंड। इस तरह भी आप संदर्भ को लिख सकते हैं। आपको नहीं पता है तो इस तरह भी लिख सकते हैं, या ऐसे लिखने का तरीका जो है आपको दोनों तरीका बता दिए हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे इसका अब हिंदी में अनुवाद करना होगा तो हेडिंग बना बता बनाएंगे कैसे, तो हेडिंग जरूर बनाइएगा। देखिए हिंदी में अनुवाद ये है, यहीं से आपका क्या बन जाएगा, देखिए ये क्या है आपका, इसी को बनाएंगे हेडिंग और तब लिखेंगे जाके इसका आंसर। अब यहाँ से हेडिंग बनाइएगा हिंदी में अनुवाद, क्या बनाएंगे, हिंदी में अनुवाद, हिंदी में अनुवाद। लिखने का तरीका देखिए क्या है, आपको जो बताएं अभी, आपको मान लीजिए कि इसका हिंदी में अनुवाद करने नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है कि किस विध गुरुतरम भूमि, यहाँ लिखिएगा किस विध गुरुतर भूम किस विध उच्चतरम च खात, बस इसी को सेम टू सेम इसी तरह उतार दीजिएगा और लास्ट में सिर्फ है शब्द जोड़ते चले जाइएगा। आपको यदि ये चार नंबर का प्रश्न है तो चार नंबर में दो तीन नंबर जरूर एग्जामिनर दे देगा, ठीक है। आप बिना लिखे कॉपी छोड़ के मत आइएगा कभी भी बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। तो आपको बता दिए, जैसे आपको बताएं समझाएं लिखने के लिए गद्यांश का, उसी तरह पद्यांश को क्या करेंगे, बस यहाँ से किस्वित गुरुतम भूम, ठीक है, फिर किस्वित उच्चतरम च खात है, बस है लिख दीजिएगा। किस्वित शीघ्रतम वतात, किस्वित बहुतरम तिड़ात है, माता गुरुता भूमे खात पिता च उस तरह है, ठीक है। मतलब है शब्द जोड़ते चले जाइएगा, आपको हिंदी में अनुवाद हो जाएगा, ठीक है। ठीक, जैसे बताएं इसी प्रकार से आप संस्कृत के गद्यांश हो चाहे पद्यांश हो, इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में हल करके चले आइएगा। एग्जामिनर एकदम खुश होकर नंबर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा, ठीक है। तो जैसे आपको समझाएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखने का प्रयास कीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये तरीका आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर इसके बारे में अपनी राय ज़रूर बताएं। और ये वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।